विभाग नवादा नगर परिशद में कार्यरत सफाय कर्मियों ने किया हाथ खड़े शनिवार को सभी सफाय कर्मी अपने विभिन मांगो को लेकर सड़क पर उतर आए, बताया जाता है कि उनके स्वास्त के प्रती विभागिया। स्तर या प्रशास्निक स्तर किसी प्रकार का मदद नहीं मिल रहा है। सफाय कर्मियों ने कहा हमारे पूर्व का बकाया राशी नहीं दिया जा रहा है। उन्होंने कहा हम कोरोना वाइरस जैसे घातक महामारी का सामना करते हुए दिन रात। सड़कों पर बगेर किसी प्रकार के सुरक्षा का काम कर रहे हैं। उसके बावजूब पुलिस द्वारा बेवजह मारपीट किया जाता है। नहीं किसी प्रकार का विशेश सुविधा हम अपने और अपने परिवार को ऐसे में कैसे सुरक्षा कर सकते हैं। मस्दूरों ने कहा हम पुरे नवादा नगर परिशत का गंदगी प्रति दिन साफ करते हैं तो हमें विशेश सहायता मिलनी चाहिए या नहीं हम लोग धूल मिट्टी और गंदगी के साथ साथ नाली और गटर आदी साफ करते हैं हैसे में बेगर साधन, संसाधन के हम कैसे काम कर सकते हैं पहराल सभी कर्मचारी अपनी मांगो को लेकर प्रजातन तो चौप पर प्रदर्शन कर रहे हैं विठागी स्तर और प्रशास्निक स्तर पर अभी कोई जवाब नहीं नहीं मिला है इनके हाथ खड़े कर देने पर पुरे नगर परिशिद शित्र में दंगी का अभार लगा हुआ है समय रहते ध्यान में इंदिवादयातम अमारी काई